कंगाली की वजह बनाते हैं ये घर में पड़ी ये चीज़ें। तो कन्या राशि वाले जल्द ही इसे हटाना होगा, वरना बनेंगे भिखारी। तो आपको बताना चाहेंगे कि कन्या राशि वाले जातकों कंगाली की वजह बनाती हैं घर में पड़ी ये वस्तुएँ, जो कि जल्द ही आपको हटाना पड़ सकता है, वरना आप भिखारी भी बनने के काबिल हो। तो हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज के इस वीडियो आप सभी कन्या राशि वाले जातकों के लिए बात करने वाले हैं कि आप कंगाली की वजह बनाती हैं घर में पड़ी ये वस्तुएँ। तो ये से किस प्रकार मुक्ति पाना है, किस प्रकार जीवन में खुशियाँ लाना है। तो नमस्कार, आप सभी को इस वीडियो में सारी बातें बता देना चाहेंगे। तो वीडियो को आखिर तक बने रहें, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से भी प्राप्त हो सकेंगे और आप आने वाले दिनों को और भी से ज़्यादा बेहतर बना सकेंगे। माता रानी के भाग कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। कंगाली की वजह बनाते हैं घर में पड़ी ये चीज़ें, जानें और इसे दूर करने की कोशिश करें। अक्सर देखा जाता है कि घर में कई बार ऐसी स्थिति बन जाती है कि आर्थिक परेशानियों का सामना भी हमें करना पड़ता है और जीवन कंगाली से भर जाता है। इसके पीछे का कारण वास्तु में बताई गई कुछ चीज़ें होती हैं, हो सकते हैं। तो जी हाँ, वास्तु में कई चीज़ें आपको ऐसी चीज़ें बताई गई हैं जो कि घर में नकारात्मकताएं को लेकर आती हैं और आपके जीवन में आने वाली कंगालियों का कारण बना देती हैं। तो आइए जानते हैं उन चीज़ों के बारे में जो कि घर से दूर भगाना आपके लिए बेहतर होने वाला है। तो घर में बनने वाले मकड़ी के जाले गाले को तुरंत हटा देने से बेहतर होता है। आपके अच्छे दिन बुरे दिन में बदल जाते हैं। अक्सर लोगों के घर के किसी कोने के ऊपरी हिस्सों में जाले लग जाते हैं। कुछ लोग उनको हटाने से डरते हैं क्योंकि इससे किसी के घर तोड़ने का आभास होता है, लेकिन मकड़ी का जाला रहने के लिए न शिकारी को फंसाने के लिए बनाती हैं, इसलिए इसे हटा देना ही बेहतर होता है। कहते हैं कि महाभारत युद्ध का चित्र, नटराज की मूर्ति, ताजमहल का चित्र, डूबते हुए नाम का जहाज, फुव्वारे, जंगली जानवरों के चित्र और कांटेदार पौधे के चित्र घर में नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से घर के सदस्यों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। सबसे ज्यादा बुरा असर बच्चों के मन पर पड़ता है। बच्चों का स्वभाव गुस्से वाला बन जाता है। आपके घर में टूटी हुई चेयर टेबल पड़ी हो तो उसे तुरंत ही घर से हटा देने हैं। ये आपके पैसों और तरक्की को रोक देती हैं। बैठक रूप से सोफा भी फटा या टूटा हुआ हो नहीं होना चाहिए। उस पर बिछाई गई चादर भी गंदी या फटी हुई नहीं होनी चाहिए। कोशिश करें घर के हर सोफे कुर्सी को अच्छी तरह से ढक कर जरूर रखें। अक्सर लोग घरों की अलमारी में पुराने कटे फूटे कपड़ों के पोटलियां बना कर रख छोड़ते हैं। ऐसे करने से घर में पुराने कला कलेश खत्म होने का नाम नहीं लेते हैं। पुराने हो चुके कपड़ों का किसी जरूरतमंद को दे देना चाहिए। उन्हें इस तरह घर में संभाल कर रखने से इसका बुरा असर पड़ता है। देवी देवताओं की फटी हुई और पुरानी तस्वीरें अथवा खंडित हुई मूर्तियों से भी आर्थिक हानि होती है, इसलिए उन्हें घर में रखने की बजाय किसी पवित्र नदी में प्रभावित कर देना चाहिए। इसके अलावा देवी देवताओं के चित्रों घर को नहीं सजाना चाहिए। कुछ लोग ढेर सारी मूर्तियां इकट्ठी कर देते हैं, ऐसे करने से घर में वास्तु दोष निर्मित करते हैं। कुछ लोग घर को कलामुक्त लुक देने के लिए नकली या कांटेदार पौधे लगा देते हैं। ऐसे करने से पारिवारिक संबंधों में कांटे की चुभन पैदा होने लगती हैं। कई लोग पुरानी या फालतू चीजों से भी अपना घर सजाते हैं, जो कि गलत होता है। ऐसी वस्तुएं घर में नकारात्मक ऊर्जा का बढ़ावा देती हैं। अक्सर देखा गया है कि लोग घर में मेकवाड़ जमा करके मेकवाड़ जमा कर रखते हैं। पुराना लोहा फिर बिजली के उपकरण या सोच कर ही आगे चलकर घर में किसी काम का इस्तेमाल कर लेंगे, पर यह शायद आप नहीं जानते हैं। पुराने कबाड़ को घर में संभाल कर रखने से घर में पैसों की तंगी होती है। घर में टूटे फूटे दरवाजे वाली अलमारी होने से माना जाता है कि ऐसे अलमारी घर के हर तरह के कार्य में रुकावटें डालती हैं। घर का सारा धन भी पानी की तरह बह जाता है। किसी भी तरह का टूटा फूटा सामान जैसे कि टूटे फूटे बर्तन, शीशा, इलेक्ट्रॉनिक सामान, टूटे फ्रेम वाली तस्वीरें, बंद पड़ी घड़ी, दिवाली पर इस्तेमाल किए गए टूटा झाड़ू, चाय का मग या कप इत्यादि सामान घर से बाहर फेंक देने चाहिए। ये सब चीजें घर में मानसिक परेशानियों का कारण बनाती हैं। उनसे कई प्रकार के हमें दुखों का भी, संकट का भी हमें आयोजन करना पड़ता है। तो आपको बता देने चाहेंगे ये सब चीजें यदि आप घर से दूर भगा देते हैं तो आपके जीवन में खुशियां आएंगी, घर परिवार में सुख शांति होंगे, माता लक्ष्मी जी के वास होंगे, सही देवी देवताएं आपको पूर्ण रूप से आशीर्वाद एकत्रित करेंगे, जिनसे आपको काफी सारे उम्दा दिन में गिर जाने वाला दिन आपका रहने वाला है। तो आपको इस वीडियो पता चलेगा कि पसंद आई होंगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें, या आपको कोई सा भी पार्ट पसंद ना आया होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर वे बातें शेयर करें। तो धन्यवाद।